हेलो दोस्तों and welcome back to another video. आज की इस वीडियो में हम इंस्टॉल करने वाले हैं rw_draw script हमारे QBCore server में। ये एक स्टैंड अलोन script है एंड इस script की हेल्प से आप अपने server पे कहीं पे भी इमेज एंड पोस्टर्स प्लेस कर सकते हो एंड वो इमेजेस रीस्टार्ट के बाद भी रहते हैं। सो, यहाँ पे आप स्टार्ट करते हैं इसकी इंस्टॉलेशन को। सो, आपको आ जाना है इस लिंक पे एंड सबसे पहले आपको इसकी एक डिपेंडेंसी डाउनलोड करनी है, वो आपको यहीं पे मिली है एंड इसका नाम है डायलॉग डॉट जिप। तो सबसे पहले आपको इसको डाउनलोड कर लेना है एंड उसके बाद आपको एक नीचे बटन दिखेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आप पहुँच जाओगे गिटहब पे एंड गिटहब से आपको ये script डाउनलोड कर लेनी है। इसके बाद आपको अपने server में आना है एंड इनको वन बाय वन एक्सट्रैक्ट कर लेना है। आप इनको किसी फोल्डर के अंदर भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हो एज वेल एज आप इनको बाहर भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। सो मैं इसको यहीं पे एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ कुछ ऐसे एंड इसके बाद बारी आ जाती है हमारी script की। सो इसको एक बार आपको ओपन करना है एंड इसके अंदर मिलेगी आपको script. तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा एंड इसको यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। सो यहाँ पे ये थी इसकी इंस्टॉलेशन एंड इसके बाद बारी आ जाती है हमारी परमिशंस की। Because यहाँ पे सारे प्लेयर्स इमेज प्लेस नहीं कर पाएंगे, आपको कुछ प्लेयर्स को ही परमिशन देनी पड़ेगी एंड वो आप दे सकते हो उनके रॉकस्टार लाइसेंस से। सो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको आ जाना है यहाँ पे rw_draw में एंड यहाँ पे आने के बाद आपको परमिशंस डॉट लुआ पे आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ ये जगह दिखेगी लाइन नंबर फाइव एंड सिक्स एंड यहाँ पे आपको उनके जो लाइसेंस है वो पेस्ट कर देने हैं। तो यहाँ पे दो लाइन है, आपको आप मल्टीपल लोगों को भी एक्सेस दे सकते हो वेयर आप एक दो प्लेयर्स को भी एक्सेस दे सकते हो। सो, उसके लिए अब हमें चाहिए होगी हमारा लाइसेंस। लाइसेंस आपको या तो मिल सकती है आपके टी एक्स एडमिन से, जहाँ से आप आपको सारे आपके आइडेंटिफायर्स मिल सकते हैं। इसके अलावा आपको वो आपके डेटाबेस से भी मिल सकती है। सो, यहाँ पे मैं QBCore use कर रहा हूँ एंड यहाँ पे QBCore में हमारा रॉकस्टार लाइसेंस ही यूज़ होता है, तो मैं इसको वहाँ से ले लेता हूँ। सो, उसके लिए मैं आ जाता हूँ यहाँ पे हेडी सीक्वल में एंड हेडी सीक्वल में आने के बाद मैं आ जाऊँगा प्लेयर्स पे। प्लेयर्स पे आने के बाद ये रहा हमारा लाइसेंस एंड लाइसेंस को मैं सिंपली कॉपी कर लूँगा यहाँ से एंड इधर प्लेस कर दूंगा एंड याद से आप इस लाइसेंस वाले पार्ट को रिमूव कर देना एंड इसके बाद आप इसको सिंपली सेव कर देना। सो यहाँ पे हमने हमारे आइडेंटिफायर पेस्ट कर दिए हैं एंड इसको मैंने सेव कर दिया है। अब आपको क्या करना है, आपको इसको क्लोज कर देना है एंड आपको इन Scripts को इंश्योर करना है अपने server सी एफ जी पे वन बाय वन। सो यहाँ पे आ जाता हूँ मैं नीचे एंड यहाँ पे करता हूँ इंश्योर एंड script का नेम। सो उसके लिए हम आ जाएंगे रिसोर्सेज में एंड सबसे पहले आ जाएगा हमारा डायलॉग कुछ यहाँ पे एंड इसके बाद इंश्योर और rw_draw कुछ ऐसे। सो, यहाँ पे हमने इंस्टॉल कर लिया हमारी Scripts एंड हमारा सारा काम हो चुका है। सो, अब मैं स्टार्ट करता हूँ अपने server को एंड आपसे मिलता हूँ अपने server के अंदर जाके। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap Hosting, जो है FiveM official hosting partner and इनके हेल्प से आप अपना FiveM server host कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड, जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट।
एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने server के अंदर एंड मैं एक ऐसी लोकेशन पे आया हूँ जहाँ पे मेरे सामने बिलबोर्ड है एंड उसकी हाइट बहुत कम है because remove करने के लिए हमें इस बिलबोर्ड के एकदम लेवल पे आना पड़ेगा। सो, यहाँ पे मैं प्लेस करता हूँ किसी एक इमेज को। तो सबसे पहले मैं कॉपी कर लेता हूँ कोई इमेज मेरे ब्राउज़र से, एज वेल एज आप कोई लोकल इमेज भी यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे आ गया मेरा क्रोम एंड मैं क्रोम से इस इमेज को कॉपी कर लेता हूँ। एंड आपको इसका रेजोल्यूशन याद रखना है। यहाँ पे इसका जो रेजोल्यूशन है वो है 1920 बाई 1080 पिक्सल्स। सो इसका लिंक आपको कॉपी कर लेना है एंड इसके बाद हम चलते हैं हमारे FiveM में। FiveM में आने के बाद आपको यूज़ करना है कमांड स्लैश पोस्टर एंड आपको इसको एक कॉर्नर से स्टार्ट करना है, टॉप लेफ्ट कॉर्नर से आपको इसको स्टार्ट करना है, कुछ ऐसे आपको ई प्रेस करना है एंड वहाँ से आपको एक ये ब्लू बॉक्स आपको दिखेगा। सो आपको उसको सबसे एंड तक यहाँ पे लेके आ जाना है, कुछ यहाँ पे। एंड आपको फिर से ई प्रेस करना है एंड यहाँ पे आपको लिंक पेस्ट करना है। नेक्स्ट, उसका आप कोई भी नेम लिख सकते हो, for example poster one, submit. Width, तो विड्थ थी हमारी 1920, सबमिट। एंड इसके बाद आ जाएगी हाइट जो थी हमारी 1080। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी इमेज आ चुकी है कुछ ऐसे। एंड जब आप अपने server को रीस्टार्ट करते हो तब भी ये इमेज रहेगी because इसका जो डेटा है वो जेसन फाइल में वहीं पे रहेगा एंड ये जेसन फाइल आपको आपकी script के अंदर ही मिल जाएगी। सो, इस पोस्टर को आप कितनी भी दूर से देख सकते हो, आप चाहे इस रोड के एंड तक चले जाओ तब भी आपको ये पोस्टर साफ साफ विजिबल रहेगा। अब बारी आ जाती है इसको रिमूव भी करने की। सो, आप ऐसे करके मल्टीपल पोस्टर्स लगा सकते हो, इनको एडिट या फिर रिमूव भी कर सकते हो। सो, रिमूव करने के लिए आपको इस लेवल पे आना है। सो, उसके लिए मैं कोई व्हीकल स्पॉन कर लेता हूँ एंड उसके ऊपर चढ़ता हूँ। सो व्हीकल रहेगी हमारी कार एंड ट्रैश, कुछ ऐसे। एंड इसके बाद मेरे को एक कमांड यूज़ करना है, वो कमांड होगा draw underscore dev space on। जैसे मैं इस कमांड को यूज़ करूँगा एंड मेरे को इसके और लेवल पे आना है। सो, अब आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा होगा मेरे राइट हैंड पे, यहाँ पे डिलीट का ऑप्शन भी आ रहा है और एडिट का भी ऑप्शन आ रहा है। सो, जब आपको इसको डिलीट करना होगा आप सिंपली डिलीट पे क्लिक करो एंड यहाँ पे येस कर दो एंड ये इमेज यहाँ से हट जाएगी। सो, बहुत ज़्यादा सिंपल था इसको प्लेस करना एंड रिमूव करना, बट याद रखना बहुत ज़्यादा इमेजेस भी ना लगा लेना because उससे आपके प्लेयर्स को इशू हो सकता है। Because अंधेरे में जब भी आप इसे दूर जाओगे सो ये अलग से ही चमक रही होगी ये इमेज।
सो, वो आप ध्यान रखना है एंड कोई इवेंट्स वगैरह आप करवाते हो अपने server के अंदर एंड तब आप इस script को यूज़ कर सकते हो। सो, आपको कैसी लगी ये script मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बताना एंड आपका कोई सजेशन हो तो वो भी आप मेरे को ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM server इनके गेम server होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो VPS या फिर रूट server अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।